Everyone, welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं class 8th के हिंदी का Sample Paper-1 जो कि पंजाब बोर्ड ने रिलीज किया है। तो ये वीडियो आपकी हेल्प करने वाला है आपके Pre-Board and Final Exams दोनों में ही, ठीक है। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो है हम लोग देख लेते हैं हमारा पेपर पैटर्न जो है वो किस तरीके का होने वाला है। तो पेपर जो है वो 80 मार्क्स जो है वो आपका रिटर्न होगा और जो इंटरनल असेसमेंट है वो 20 मार्क्स की लगेगी, तो टोटल 100 मार्क्स हो गया, ठीक है। टाइमिंग आपको 3 घंटे की दी जाएगी। प्रश्न एक जो है वो बहुवैकल्पिक उत्तरों वाले प्रश्न प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द लहर का पर्यायवाची शब्द है? तो लहर का पर्यायवाची शब्द कौन सा है इनमें से? तरंग, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द चुनकर लिखो। तो शुद्ध शब्द कौन सा है? पहला, राखियां, ठीक है। फिर है निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द चुनकर लिखो। इसमें से शुद्ध शब्द जो है वो कौन सा है? तो पुरस्कार, ये वाला सही है। दिए गए वाक्य में से भाववाचक संज्ञा शब्द चुनकर लिखिए। शरीर को पूर्णतः अंगों के सहयोग से मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो क्या हो जाएगा? पूर्णता। इसके बाद अगला प्रश्न है, हम लाल किला देखने जाएंगे, वाक्य में से सर्वनाम शब्द जो है वो चुनना है। तो सर्वनाम क्या होता है? जो नाम की जगह पर आए, तो यहाँ पर हम जो है वो सर्वनाम है। अगला प्रश्न है, आज हम सभी मेट्रो रेल के द्वारा जाएंगे। तो यहाँ पर जो है वो जो रेखांकित पद है उसमें सही कारक की पहचान करनी है। तो ये कौन सा कारक है? करण कारक है। निम्नलिखित में से सही विशेषण शब्द की पहचान करें। तो सही विशेषण शब्द इसमें से कौन सा, कौन सा है? विशेषण क्या होता है? जो विशेषता बताए, ठीक है। तो प्रसिद्ध। अगला है, ये लोग क्यों धीरे धीरे चल रहे हैं? तो वाक्य में से सही क्रिया शब्द की पहचान करके लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे चलना जो है वो क्रिया है, तो चल रहे हैं जो है वो इसका आंसर हो गया। ये एक एक नंबर के 8 प्रश्न थे। इसी तरीके से कविता भाग पर आधारित निम्नलिखित बहुवैकल्पिक प्रश्नों के उत्तर जो है वो आपने देने हैं। लता कहाँ पर फूली नहीं समाती? तो लता जो है वो वन में फूली नहीं समाती। नवयुवकों के प्रति कविता किन्हें संबोधित की गई है? तो नाम से ही पता चल रहा है नवयुवकों को संबोधित की गई है। हर विपदा को हराने पर माँ को क्या कहा गया है? हर विपदा को हराने पर माँ को हिमालय कहा गया है। अगला प्रश्न है, कवि के अनुसार प्रायः दोस्त कैसे होते हैं? तो कवि के अनुसार प्रायः दोस्त जो है वो कैसे होते हैं? स्वार्थी होते हैं। निम्नलिखित कठिन शब्द आधारित बहुवैकल्पिक प्रश्नों के उत्तर दे। एक एक नंबर के ये 3 प्रश्न हैं। निम्नलिखित में से हिम्मत शब्द का सही अर्थ चुने। तो हिम्मत का सही जो अर्थ है वो क्या होगा? हौसला। फिर है निम्नलिखित में से हिंडोले शब्द का सही अर्थ चुने। तो हिंडोला का सही शब्द क्या है, अर्थ क्या है? झूला। निम्नलिखित में से चुनौती शब्द का सही अर्थ चुने। तो चुनौती का सही अर्थ क्या है? ललकार।
नेक्स्ट आ जाता है अन्य वस्तुनिष्ठ प्रश्न, पंद्रह मार्क्स का है। निम्नलिखित पद्यांश को पढ़कर आगे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दे। तो यहाँ पर एक एक नंबर के पांच प्रश्न आपसे पूछे गए हैं। क्या बहन ने राखी सजा रखी है? तो यहाँ पे आपने इस पैराग्राफ को पढ़कर आंसर देना है। तो बहन ने राखी जो है वो सजा रखी है, ठीक है। इसके बाद है क्या राखी के त्योहार पर बहन खुश है? तो राखी के त्योहार पर बहन जो है वो खुश नहीं है। भादों में डैश नहीं छाई है, भादों में घटा नहीं छाई है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो क्या आ जाएगा? घटा। घटा शब्द का सही अर्थ से मिलान करो तो घटा का सही जो अर्थ है वो क्या है? बादल। पद्यांश का केंद्रीय भाव राखी का महत्व है, तो ये पद्यांश जो है वो राखी के महत्व पर ही लिखी हुई है, तो हाँ। फिर है निर्देशानुसार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दे। ऊंट शब्द का लिंग बदले तो ऊंट का लिंग बदलने पर वो क्या हो जाता है? ऊंटनी, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर है आलोचना शब्द का बहुवचन रूप लिखे, तो आलोचना का क्या हो जाएगा? आलोचनाएं, आलोचनाएं, ठीक है। फिर है वरदान शब्द का विपरीत शब्द ताकतवर होगा, तो नहीं होगा, ये गलत है, ठीक है। इसके बाद है आवश्यक शब्द का भाववाचक शब्द संज्ञा शब्द जो है वो आवश्यकता होगा, तो ये बिल्कुल सही है। फिर अनेक शब्दों के लिए एक शब्द है सूर्य का उदय होना, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? सूर्योदय। निर्देशानुसार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें, रिक्त स्थान में उपयुक्त मध्यम पुरुष का प्रयोग कीजिए, ठीक है। डैश पता चल जाएगा, तुम्हें पता चल जाएगा, ठीक है। रिक्त स्थान में उचित संबंध बोधक शब्द भरें। हामिद तो मोटर डैश आते आते बचा, मोटर के नीचे आते आते बचा। रिक्त स्थान में उचित योजक शब्द भरे, योजक जो है वो सेंटेंस को कनेक्ट करता है, ठीक है। तो हमने वहां बोटिंग की और डायनासोर देखा, देखे, ठीक है। फिर है रिक्त स्थान में उचित विस्मयादि बोधक शब्द भरें। डैश तुम पढ़ोगे नहीं, अरे तुम पढ़ोगे नहीं, ठीक है। फिर है दर्शक शब्द में आधा र जो है वो रेफ का प्रयोग हुआ है, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। इसके बाद आ जाता है भाग ख, तो ये आपके जो है वो बुक से बेस्ड क्वेश्चंस है, यहाँ पर ट्वेंटी मार्क्स का है। तो यहाँ पे आपने जो प्रश्न आपको दिए गए हैं उनमें से किसी आठ प्रश्नों के उत्तर एक या दो पंक्तियों में देने हैं, ठीक है। एक एक नंबर के ये प्रश्न है। पहला प्रश्न है महापद्मनंद के दरबार में किस देश के दूत आए थे? पिंजरे का शेर से लिया गया है, तो महापद्मनंद के दरबार में रोम देश के दूत आए थे, ठीक है। नेक्स्ट है लिफ्ट का प्रयोग किन लोगों के लिए किया जाता है? ये क्वेश्चन मेट्रो रेल का सुहाना सफर से लिया गया है। तो लिफ्ट का प्रयोग वृद्धों, बीमारों और अपाहिज लोगों के लिए किया जाता है। चिड़िया के कितने बच्चे थे? शायद यही जीवन है से लिया गया है, तो चिड़िया के चार बच्चे थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन नील गगन का नीलू से लिया गया है कि नीलू का पूरा नाम क्या था? तो नीलू का पूरा नाम अनिल शर्मा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनीष क्या बेचकर अपना जीवन बसर कर रहा था? तो मनीष गुब्बारे बेचकर अपना जीवन बसर कर रहा था। सूरदास ने किसकी आराधना में काव्य रचना की? सूरदास ने श्री कृष्ण की आराधना में काव्य रचना की। सहयोग का क्या अर्थ है? किसी कार्य में एक दूसरे का साथ देना सहयोग कहलाता है। बीएसएफ के जवान कौन कौन से नारे लगाते हैं? वंदे मातरम, भारत माता की जय, हिंदुस्तान जिंदाबाद। धरती का तापमान किस गैस के कारण बढ़ रहा है? तापमान कार्बन डाइऑक्साइड गैस के कारण बढ़ रहा है, ठीक है। अगला प्रश्न है, कल्पना का विवाह कब और किससे हुआ? कल्पना का विवाह सन 1983 ईस्वी में जीन पियरे हैरिसन से हुआ। तो बच्चों आगे बढ़ने से पहले अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती है, हमारी वीडियोस आपके लिए किसी भी तरीके से हेल्पफुल है, तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके का हेल्पफुल कंटेंट अपलोड होता रहता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसमें आपको जो है वो किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर देने हैं, चार या पांच पंक्तियों में देना है, ठीक है। चार चार नंबर का ये प्रश्न है आपका। तो पहला प्रश्न है, पिंजरे के शेर के चारों ओर आग लगती देख सभा में सन्नाटा क्यों छा गया? ये क्वेश्चन जो है वो पिंजरे का शेर से जो है वो लिया गया है। उत्तर है, सभा के लोग किशोर द्वारा पिंजरे में से शेर बाहर, शेर को बाहर निकालने की युक्ति को बड़े ध्यान से देख रहे थे। वे शेर के बाहर आने का इंतजार कर रहे थे। पिंजरे के शेर के चारों तरफ आग लगती देखकर सभा में सन्नाटा छा गया। नेक्स्ट प्रश्न है, लेखिका ने बच्चों को पढ़ाई का क्या महत्व समझाया? प्रेरणा से लिया गया है ये प्रश्न। लेखिका ने बच्चों को समझाया कि अगर वे पढ़ेंगे नहीं तो उनका बचपन, जवानी और बुढ़ापा इसी तरीके से व्यर्थ हो जाएगा। पढ़ाई से ही उन्हें नौकरी, एक घर, अच्छे कपड़े मिल सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न जो है वो ईदगाह से लिया गया है। हामिद का चिमटा रुस्तमे हिंद कैसे है? हामिद का चिमटा रुस्तमे हिंद इसलिए है क्योंकि वह बड़ा बहादुर है, उसमें आग में कूदने की शक्ति है, आग में बहादुर ही कूद सकते हैं। उसके साथियों के मिट्टी में बने वकील, भिश्ती और सिपाही बहादुरी का काम नहीं कर सकते। चिमटा अपने साथियों के खिलौने को तोड़ भी सकता है, अतः वह रुस्तमे हिंद है। नेक्स्ट प्रश्न मेरा दम घुटता है से लिया गया है कि ऑक्सीजन गैस को जीवन का मूल आधार क्यों कहा जाता है? ऑक्सीजन गैस के जीवन का मूल आधार इसलिए कहा जाता है क्योंकि हम ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, इससे हमारी सांसें चलती है, यह जीवन का प्राण तत्व है। नेक्स्ट प्रश्न जो है वो हमसे पूछा गया है कि विधानसभा में बम विस्फोट का क्या परिणाम निकला। सरफरोशी की तमन्ना से लिया गया है ये।
विधानसभा में बम विस्फोट के बाद भगत सिंह तथा बटुकेश्वर दत्त पकड़े गए। अंग्रेजों ने क्रांतिकारियों को पकड़ने का दमन चक्र तेज कर दिया। राजगुरु, सुखदेव असंख्य युवक जेलों में बंद कर दिए गए। भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी की सजा सुनाई गई तथा बटुकेश्वर दत्त को काला पानी की सजा दी गई। ठीक है, भाग ग पांच नंबर का है, अनुवाद है ये। ठीक है, तो निम्नलिखित में से किन्हीं तीन पंजाबी शब्दों का हिंदी में अनुवाद करें। तो सबसे पहला वर्ड जो है वो क्या लिखा है, सूत्र। ठीक है, इसके बाद है कदम, नेक्स्ट है योग्य और इसके बाद है बिजली। ठीक है, सेकंड जो प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से किसी एक पंजाबी वाक्य का हिंदी में अनुवाद करें। दो नंबर का है ये प्रश्न। तो पहला जो आपको सेंटेंस दिया गया है कि उसका चिमटा रुस्तमे हिंद है। ठीक है, इसके बाद जो दूसरा वाक्य दिया गया है वो है आज भी वह सबके दिलों में राज करती है। ठीक है, नेक्स्ट जो है वो क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। तो नेक्स्ट भाग घ स्टार्ट हो गया है जो कि मुहावरे एवं लोकोक्तियां है। निम्नलिखित में से किन्हीं पांच मुहावरे या लोकोक्तियों का वाक्य में इस तरीके से प्रयोग करना है कि उनका अर्थ यानी कि उनका मीनिंग जो है वो क्लियर हो जाए। ठीक है, तो एक एक नंबर का ये होगा प्रश्न। सबसे पहला मुहावरा हमें दिया गया है दम घुटना का मतलब होता है सांस लेने में कठिनाई होना। ठीक है, तो प्रयोग घर में इतनी भीड़ थी, यहाँ पे मोड़ नहीं होगा, भीड़ होगा। ठीक है, इतनी भीड़ थी कि दम घुटने लगा। ठीक है, नेक्स्ट है दिन दुगनी रात चौगुनी उन्नति करना, यानी कि अत्यधिक उन्नति करना। आजादी मिलने के बाद भारत ने दिन दुगनी रात चौगुनी उन्नति की। नेक्स्ट है धावा बोलना यानी कि हमला करना। शिवाजी की सेना ने एकदम मुगलों पर धावा बोल दिया। इसके बाद है काला अक्षर भैंस बराबर यानी कि अनपढ़ व्यक्ति। ग्रामों में बहुत से व्यक्ति ऐसे हैं जिनके लिए काला अक्षर भैंस बराबर है। नेक्स्ट है आंखों का तारा यानी कि बहुत प्यारा। सुनील तो माता अपने माता पिता की आंखों का तारा है। नेक्स्ट है बिना विचारे जो करे सो पच, सो पाछे पछताए। ठीक है, यानी कि बिना सोचे समझे कार्य करने पर पछताना पड़ता है। रवि ने बिना सोचे विचारे जल्दबाजी में मित्रता की और उसके मित्र ने उसे जेल भिजवा दिया, इसलिए कहते हैं कि बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए। कुत्ते की दुम सीधी ना होना यानी कि कभी ना सुधरना। ठीक है, रवि कुत्ते की दुम है जो कभी तुम्हारी बात नहीं समझेगा। नेक्स्ट आ जाता है रचनात्मक लेखन जो कि पंद्रह मार्क्स का होगा। यहाँ पर आपको दो पत्र दिए गए हैं। ठीक है, किसी एक पत्र को जो है वो आपने करना है। सात नंबर का ये क्वेश्चन है। स्कूल छोड़ने का प्रमाण पत्र लेने के लिए स्कूल के मुख्य अध्यापक को प्रार्थना पत्र लिखे या फिर अपने चाचा जी को एक पत्र लिखिए और जिसमें जन्म दिवस पर भेजे गए उपहार के लिए धन्यवाद प्रकट किया गया हो। ठीक है, तो यहाँ पर जो है वो पत्र जो है वो दिया गया है आपको।
ये सेकंड वाला जो है आपसे जो बोला गया है कि आप चाचा जी को जो है वो पत्र लिखे हैं, वो ये पत्र है। इसके बाद अगला जो प्रश्न है जो कि है निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर संकेत बिंदुओं के आधार पर डेढ़ सौ शब्दों का एक निबंध लिखना है। आठ नंबर का ये प्रश्न है, या तो आपने प्रदूषण की समस्या पर लिखना है, या शहीद सरदार भगत सिंह के ऊपर जो है वो आपने निबंध लिखना है, या मेरा पंजाब। साफ सुथरा करना, अच्छी हैंडराइटिंग में करना, क्योंकि आपको आपकी लिखाई के लिए पांच नंबर जो है वो दिए जाएंगे। तो बच्चों ये वीडियो हो जाती है हमारी यहीं पे खत्म। इनकेस आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, मैं रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। Thank you very much and all the best for your exams. Bye bye.